हलो एवरीवन वेलकम टो और चैनल फ्यूचर नर्सिंग ऑफिसर रास्तान में स्टाफ नर्स की वेकेंसी के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करेंगे कितनी पोस्ट है कौन-कौन एलिजिबल है कैसे आपको फॉर्म बढ़ना है कम्पेटली वन बाई वन हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले तो आपके लिए वीडियो बहुत ही ज़दा इंपोर्टेंट रहने वाले अगर आप इस फॉर्म को अपलाई करना चाहते हैं और किस कौन-कौन से प्रास्ता अजरकार की तरफ सी दर जो की इहां पर स्पेश्ली अम लोग यहां पर बात करेंगी यहां सबसे पहले बात करते हैं यहांपर कैसे आपको form apply करना है तो सबसे पहले जैसा कि आप देख पा रहे हैं आज जी के दिन मेर में offline यहां पर आपको form apply करना है अब बात करते हैं यहां पर चिकित सक्की पोस्ट यहां पर 10 जिसके लिए यहां पर MBBS compulsory PG registration in RMC वही especially हम लोग बात करें के nurse grade second जिसके अंदर 70 post है और यहां यहां पर जो qualification है वो यहां पर आपके BSC nursing है ZNM होनी चीए साथ यहां पर आपका registration होना चीए रास्ता nursing council में यहां पर radiographer की भी 15 post है तो यह video आप उन अपने सबी friends तक भी share करिएगा जो की radiographer के लिए यहां पर अपना apply कर सकते हैं तो बात करते हैं आपर कैसे यहां पर आपका selection होगा UTP based temporary based पर यहां पर vacancy रहने वाली है और यहां पर जो merit list होगी merit list के recording यहां पर आपका चाहिन होगा साथ यहां पर जो particular विकनेर के से रहने वाले वासी है वहां पर उनको priority दी जाएगी first priority देंगे साथ यहां पर जो कोवीड के अंदर काम कर चुके हैं और उनके पास कोवीड के अंदर काम करने का certificate तो आप उन्हें यहां पर government और रास्तान है वो यहां पर first priority देगी तो जैसे यहां पर other state के other जगे की यहां पर vacancy आती है या nursing officer से related कोई भी vacancy आती है वो यहां पर इसी YouTube चैनल के उपर सबसे पहले प्रोवाइड की जाती है जैसा कि आपको सभी को पता है और अगर आपने वोट्सप ग्रूप जोई नहीं कर रहता है तो वोट्सप ग्रूप का लिंक आप पो इसी वीडियो के अंदर description के अंदर मिल जाएगा वहां से आप वोट्सप ग्रूप के अंदर एड़ होईएगा साथ इस वीडियो को लाइक करके अपने सभी फ्रेंड्स तक share जरूर करिएगा और सभी इस form को apply जरूर करिएगा ओकी thank you thank you so much